यदि बिज़नेस में ग्रोथ नहीं हो रही हो, बिज़नेस बंद होने के कगार पर पहुँच जाए तो क्या करना चाहिए? क्या ऐसी स्थिति में बिज़नेस को रिवाइव किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है? साथियों, बिल्कुल किया जा सकता है, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपको ऐसा बिज़नेस चलाते हैं जिसमें आप लगातार मेहनत कर रहे हैं, समय भी दे रहे हैं, संसाधन भी लगा रहे हैं, लेकिन बिज़नेस ग्रो नहीं हो रहा, बल्कि ग्रो होने की बजाय बिज़नेस में डाउनफॉल चल रहा है, लगातार बिज़नेस नीचे जाता जा रहा है, बंद होने की कगार पर आ गया है, तो इससे बेहतर होगा कि आप अपने दिमाग से जो काम कर रहे थे वो तो करते रहिए, साथ में बिज़नेस रिवाइवल के लिए बिज़नेस रिव्यू करवाइए और फिर रिवाइवल स्ट्रेटजी बनाइए। मेरे पास बहुत सारे लोग आ रहे हैं, लगातार हम बिज़नेस को रिव्यू करते हैं, पहले रिव्यू किया जाएगा और फिर रिवाइवल स्ट्रेटजी बनाई जाएगी। किसी भी बिज़नेस को जो घाटे में चल रहा हो उसे फ़ायदे में लाया जा सकता है। किसी भी बिज़नेस को जो बंद होने की कगार पर पहुँच चुका हो उसे वापस से रीस्टार्ट किया जा सकता है, वापस उसको अपने पैरों पर खड़ा किया जा सकता है। समस्या क्या है? मुझे कोई काम करना नहीं आता या मैं करना नहीं चाहता। ज्यादातर समस्या करना नहीं चाहता वाली है। अगर करना नहीं आता की दिक्कत है तो सीखा जा सकता है। बहुत सारे लोग ऐसे हुए जिनके जीवन में डाउनफॉल आया और ये रोलर कोस्टर राइड कई बार चलती रहती है। कई बार इंसान बहुत पीक पर चला जाता है, अचानक कुछ गलतियों के कारण, कुछ अपनी गलतियों के कारण, कुछ सरकार की नीतियों के कारण, कुछ मार्केट की सिचुएशन के कारण बिज़नेस में डाउनफॉल आ गया, बिज़नेस नीचे गिर गया। अब ऐसी स्थिति में क्या करना है? या तो बिज़नेस को अपनी आँखों के सामने बंद होते हुए, तिल तिल करते हुए, मरते हुए देखते रहें, या उसको उठाने का प्रयास करें। मेरा मानना है आपको मेहनत करनी चाहिए, प्रयास करना चाहिए और उसमें मैं आपकी मदद करूँगा। मैं और मेरी पूरी टीम, हम लोग क्या करते हैं, आप अपने बिज़नेस के बारे में बताइए, आइए काउंसलिंग में बैठेंगे वन टू वन, पहले हम आपके बिज़नेस को रिव्यू करेंगे, जरूरत पड़ेगी तो आपका जहाँ बिज़नेस है वहाँ मैं आ जाऊँगा, मेरी टीम आ जाएगी, हम लोग विजिट करेंगे, एक एक चीज पर काम करेंगे। कहाँ घाटे की आखिर रीजन क्या है, क्योंकि मैंने अपने पिछले 16-17 साल के करियर में अलग-अलग लेवल के बिजनेसमैन के साथ काम किया, जो 10, 20, 50 लाख का बिज़नेस करते हैं उनके साथ भी काम किया और जो 10, 20, 50, 100 करोड़ का बिज़नेस करते हैं उनके साथ भी काम किया। पता चला बिज़नेस में ग्रोथ के कुछ कॉमन कारण है और ग्रोथ ना होने के भी कुछ कॉमन कारण है। हमें सिर्फ उन कमियों को जानना होगा जिन चीजों के कारण, जिन गलतियों के कारण, हमारी गलती, हमारे स्टाफ की गलती, कंपनी की गलती, सरकार की गलती, कुछ नीतियाँ जिनके कारण हमारा बिज़नेस ग्रो नहीं कर पा रहा, हमें उन हर्डल को हटाना है। और हर किसी की एक कमजोर कड़ी होती है, हर बिज़नेस की कोई ना कोई कमजोर कड़ी होती है, उस कमजोर कड़ी को पहचानना पड़ेगा, उसे मजबूत करना पड़ेगा। और समस्या क्या आ रही है? अगर आपको लग रहा है पैसा आ जाए तो काम हो सकता है, तो पैसा कैसे आएगा? आपके बिज़नेस में कोई इन्वेस्टर कैसे आएगा, उसके लिए स्ट्रेटजी बनाएँगे। अगर आपको लग रहा है नहीं मुझे बढ़िया स्टाफ मिल जाए तो मेरा बिज़नेस ग्रो कर जाएगा, तो बढ़िया स्टाफ कहाँ से मिलेगा? आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो आपका स्टाफ आपको चाहिए वो कहाँ से मिलेगा, या जो ऑलरेडी आपके पास स्टाफ है उसे ऐसा कैसे बना दिया जाए, इस लायक क्या करके बना दिया जाए कि वो आपके वर्तमान बिज़नेस को आगे ले जाए, बिज़नेस में तरक्की होनी शुरू हो जाए। क्योंकि माइंड मत करिएगा मेरी बात, कुछ लोगों को बुरी लगेगी। सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है, we don't have business problems, we have people's problem. We don't have money problem, we have people's problem. We don't have labour problem, we have people's problem. सारी गलती माइंडसेट की है।
जो ओनर है उसके माइंडसेट में कुछ कमियाँ है और उन माइंडसेट की कमियों को ठीक करेंगे। बिज़नेस में कोई कमियाँ हो रही है उनको ठीक करेंगे, कोई गलतियाँ होंगी उनको ठीक करेंगे। और अगर फिर भी लगता है बिज़नेस बंद होने की कगार पर है, इसे रिवाइव नहीं किया जा सकता, तो बेहतर होगा बंद करने से इसे किसी को सेल कर दिया जाए। हमारे यहाँ पर लोग अपने बिज़नेस लेकर के आते हैं और हमने सेल करने में मदद करते हैं। या वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए, हमारे फोन नंबर मिल जाएँगे आपको, वीडियो पर भी फोन नंबर मिल रहे होंगे। मेरी ईमेल आईडी है rpgindia.delhi@gmail.com, वहाँ पर आप मेल कर सकते हैं। हमारा रिच पीपल ग्रुप है जिसमें हम लोग businesstraining भी देते हैं, money management, financial management, business management, ये सब सिखाते भी हैं। तो आपके बिज़नेस में अगर सीख करके कोई चीज ठीक हो सकती है वो ठीक करेंगे, बिज़नेस के घाटे को कम कर सकते हैं वो कम करेंगे, बिज़नेस में ग्रोथ लाने के लिए कुछ टाई अप करना पड़े, किसी इन्वेस्टर को ढूंढना पड़े, वो मदद करेंगे। जिस तरह की भी आपको मदद चाहिए आप हमारी टीम से संपर्क करिए, मिलने आइए, आपके साथ वन टू वन बातचीत करेंगे, काउंसलिंग करेंगे, आपके बिज़नेस को रिव्यू करेंगे और बिज़नेस को ग्रोथ में लाने की, Profit में लाने की कोशिश करेंगे। अगर फिर भी नहीं होगा तो कम से कम उसे मरने नहीं देंगे, उसे सेल करेंगे, बेचेंगे, ताकि हमारे पास कुछ पैसा आ जाए और हम फिर से अपने पैरों पर खड़े हो पाए।